यहां पर एक गाप है और हाइर चांसे है निफ्टी एक गाप करने आ सकता है तो कल के दिन में अगर 9250 के नीचे अगर जाता है तो हाइर चांसे है निफ्टी यह पूरा गाप फिल अप कर सकता है योकि 9180 तक है अगर यह 9250 के नीचे जाता है तो काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा फॉर अटारेट ऑफ 9150, 9170 जो यह गाप है यह पूरा का पूरा गाप फिल अप कर सकता है निफ्टी तो 9250 के नीचे काफी अच्छा सेल रहेगा निफ्टी निफ्टी एक छोटे से चानल में ट्रेड कर रहा है और यह 20,000 के एक्जाक्ली थोड़ा सा उपर ही क्लोजिंग दिया है तो अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में 20,000 के नीचे वापस जाता है तो यह काफी अच्छा अगर मिलता है तो काफी अच्छा शॉट रहेगा मैंग निफ्टी यह था निफ्टी एन मैंग निफ्टी अनर्स अब स्टॉप डिसकर्स करते हैं फॉस्ट टॉक इस श्री राम ट्रांसपोर्ट अगर आप देखो यह ट्रेंड लाइन के आसपासी बार-बार यह सपोर्ट रहा है अगर यह ट्रेंड डाइन ब्रेक करता है सिख थर्टी के नीचे तो हायर चांसे जह एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है तो स्री राम ट्रांसपोर्ट अगर सिख थर्टी के नीचे जाता है तो काफी अच्छा शॉट रहेगा नेक्स टॉक है राम को सिमें रामको सिमेंट अगर देखो, this was the fall, and this was the retracement, now again it is continuing its downtrend, so आपसे downtrend ही continue कर रहा है, so higher chances है, रामको सिमेंट में भी हमें बडा fall हमें देखने को में सकता है, till 500 levels, so एक 20-25 रुपे का fall हमें, रामको सिमेंट में भी देखने को में सकता है, last talk होगा, बंदन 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 में, you can see here, 15-minute चाट पे एक अच्छा कासा पैटन बना है, यह पूरा consolidation पैटन था, and यहां पर एक horizontal line बनता है, अगर यह horizontal line क्रॉस कर लेता है, 209-110 के उपर, तो एक पूरा का पूरा gap फिलप कर सकता है, 2.7 रुपय का, यो कि 215-218 टक यह जा सकता है, तो बंदन मैं के दी बंदन बंदन बंदन, बंदन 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 बंदन, बंदन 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 कहना कहन से, कौन से लेवल पर पर ट्रेड कर रहन है मैं आपको, telegram channel में update कर दूंगा, you can join my telegram channel, link is given in the description box. So this was the analysis for tomorrow's intraday training session. Thanks a lot for watching the video. See you in the next video.